आपका वोट आपकी ताकत, दोनों मिलकर बने देश की ताकत। देश के नागरिकों को लोकतंत्र की प्रणाली में से मिलने वाले अधिकारों में से सबसे बड़ा अधिकार मतदान का है। यह अधिकार हमें मतदाता बनाता है, जिसकी ताकत से हम चाहे तो सरकार बना भी सकते हैं और उसे गिरा भी सकते हैं। यही अधिकार हमें स्वयं सरकार बनाने तक की ताकत प्रदान करता है। लेकिन निराशा की बात यह भी है कि लोग इस बात को गंभीरता से नहीं लेते और बाद में सरकार पर टिप्पणियां करते हैं। इसीलिए हमें मतदान के महत्व को समझना चाहिए और निष्पक्षता और पारदर्शिता के साथ मतदान करना चाहिए और इसके लिए अन्य लोगों को भी जागरूक करना चाहिए। आज 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस है। इस दिन हर साल राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। मतदाता के पास वह ताकत होती है कि वह सरकार बना भी सकता है और गिरा भी सकता है। इसीलिए कभी भी एक आधे वोट की ताकत को कम नहीं आंकना चाहिए। मतदाता दिवस यानी उन तमाम लोगों का दिवस जो अपने लोकतंत्र को मजबूत बनाने के उद्देश्य से मतदान में अपनी सहभागिता निरंतर बनाए रखे हैं। मतदान करना सिर्फ हमारा अधिकार और कर्तव्य ही नहीं है, बल्कि यह हमारा विश्वास है उस प्रतिनिधि के प्रति जिसे हमने अपना मत दिया है। हर एक मत कीमती होता है जिससे हमारा लोकतंत्र बनता है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस बेहद ही खास है, क्योंकि हमारे देश में सबसे ज्यादा मतदाता युवा हैं। मतदान के लिए युवाओं को जागरूक करने के उद्देश्य से 2013 में स्वीप अभियान शुरू किया गया, जिसके परिणाम साल दर साल में हमें मिलते रहे। हर बार चुनाव में मतदान का प्रतिशत बढ़ रहा है। यह हमारे स्वीप कार्यक्रम की ही देन है, जिसमें युवाओं को मतदान की अहमियत बताई जाती है। स्वीप के अंतर्गत कई नए मतदाताओं को हर साल मतदाता सूची से जोड़ा जाता है। हमारे यहाँ मतदाता ज्यादातर युवा ही हैं। कोरोना के कारण इस साल भी स्वीप अभियान के अंतर्गत विभिन्न प्रतियोगिताएं आयोजित की गई, जो कि ऑनलाइन आयोजित हुई हैं। स्वीप का अभियान युवाओं को मतदान के लिए जागरूक करने के उद्देश्य से शुरू किया गया, जिसके परिणाम काफी अच्छे मिल रहे हैं। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कार्यक्रम देश के निर्वाचन आयोग के 60वीं वर्षगांठ 25 जनवरी 2011 से आयोजित किया जा रहा है।
राष्ट्रीय मतदाता दिवस वर्ष 2021 की थीम है, हम हैं सशक्त, सुरक्षित, सतर्क और जागरूक। इस थीम में मतदाता के बारे में बताया गया है कि हर एक मतदाता सशक्त और सुरक्षित होने के साथ ही सतर्क और जागरूक है। उसका एक मत ही अहमियत है। एक मत ही प्रत्याशी की जीत को हार में बदल सकता है। मतदाता अपने अधिकारों के प्रति सजग है और वे अपने मत का सही उपयोग कर अपने लिए योग्य प्रतिनिधि का चुनाव कर सकते हैं। बता दें कि देश भर में आज राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जा रहा है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस का उद्देश्य लोगों के प्रति जागरूक करना है। इस बार राष्ट्रीय मतदाता दिवस की थीम मतदाताओं को सशक्त, सचेत, सुरक्षित और जागरूक बनाना है। मतदाता दिवस का आयोजन 25 जनवरी 2011 से शुरू हुआ था। इस दिन तत्कालीन राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल ने राष्ट्रीय मतदाता दिवस का शुभारंभ किया था। इसका आरंभ 1950 में चुनाव आयोग के इकसठवें स्थापना दिवस पर हुआ। साल 2011 के पहले यह दिन अस्तित्व में नहीं था। भारतीय चुनाव आयोग 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता माना, मना रहा है। इस बार राष्ट्रीय मतदाता दिवस की थीम मतदाताओं को सशक्त, सचेत, सुरक्षित और जागरूक बनाना है। इस बार कोरोना संकट में सुरक्षित मतदान को लेकर चर्चा की जाएगी। दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद वर्चुअली शामिल होंगे। 25 जनवरी 2011 से राष्ट्रीय मतदाता दिवस की शुरुआत की गई। 26 जनवरी 1950 को चुनाव आयोग ने काम करना शुरू किया था। राष्ट्रीय मतदाता दिवस की शुरुआत का मकसद ज़्यादा से ज़्यादा मतदाताओं को सूची में नाम जोड़ना है, मतदान के लिए प्रेरित करना है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस मतदाताओं को समर्पित है। इस दिन मतदाताओं के बीच जागरूकता फैलाई जाती है। नए मतदाताओं को वोटर लिस्ट में जुड़वाने के लिए प्रेरित किया जाता है। इस अवसर पर नए मतदाताओं को वोटर कार्ड देकर सम्मानित भी किया जाता है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद राष्ट्रीय पुरस्कार देंगे। मतदान से जुड़े बेहतरीन कार्य करने वाले राज्यों और जिला स्तरीय ऑफिसर्स को सम्मानित किया जाएगा। कोविड 19 के संकट में मतदान के दौरान नई तकनीक को बढ़ावा देने, सुरक्षा के उपाय करने, मतदाताओं को जागरूक करने वालों को भी सम्मानित किया जाएगा। इस साल राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर ई वोटर्स कार्ड की शुरुआत की जाएगी। इसीलिए राष्ट्रीय मतदाता दिवस इस साल बेहद ही खास है, जबकि राष्ट्रपति Ramnath Kovind web radio hello voters का शुभारंभ भी करेंगे। इस डिजिटल प्लेटफॉर्म के ज़रिए मतदाताओं में जागरूकता फैलाई जाएगी। एफएम रेडियो सर्विस की तर्ज पर वेब रेडियो के कार्यक्रम प्रसारित किए जाएँगे।
हिंदी, अंग्रेजी और क्षेत्रीय भाषाओं में श्रोताओं को मतदान से जुड़ी जानकारियां दी जाएंगी। आइए जानते हैं कि मतदाता दिवस क्या है और इसे क्यों व कैसे मनाया जाता है। मतदाता दिवस का आयोजन 25 जनवरी 2011 से शुरू हुआ। इस दिन तत्कालीन राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल ने राष्ट्रीय मतदाता दिवस का शुभारंभ किया था। इसका आरंभ 1950 में चुनाव आयोग की इकसठवें स्थापना दिवस पर हुआ था। 2011 के पहले यह दिन अस्तित्व में नहीं था। भारत में वोटिंग के लिए 18 साल की आयु सीमा निर्धारित है। 18 का होने पर व्यक्ति को मताधिकार प्राप्त हो जाता है। इसके बाद वह सभी प्रकार के लोकतांत्रिक चुनावों में वोट डाल सकता है। सभी मतदान केंद्र वाले क्षेत्रों में प्रत्येक वर्ष उन सभी पात्र मतदाताओं की पहचान की जाती है जिनकी उम्र 1 जनवरी को 18 वर्ष हो चुकी होगी। इस क्रम में 18 वर्ष या उससे अधिक उम्र के नए मतदाताओं के नाम मतदाता सूची में दर्ज किए जाते हैं। साथ ही उन्हें वोटर आईडी प्रदान की जाती है। नए मतदाताओं को पहचान पत्र बांटने का काम समाजसेवी, शिक्षक एवं गैर राजनीतिक व्यक्ति करते हैं। इस अवसर पर वोटर्स को बैज भी दिया जाता है जिस पर लिखा होता है, मतदाता बनने पर गर्व है, मतदान को तैयार है। विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र भारत में मतदान को लेकर कम होते रुझान को देखते हुए चुनाव आयोग ने राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाए जाने का निर्णय लिया था। मतदाता सूची में नाम दर्ज कराना एक स्वैच्छिक प्रक्रिया है, इसमें कोई दबाव नहीं होता। देश की जनता को मतदाता के लिए जागरूक करने का काम चुनाव आयोग इसी माध्यम से करता है। मतदाता दिवस के दिन भाषण प्रतियोगिता, हस्ताक्षर अभियान, नए वोटर्स को वोटर आईडी वितरण करना, वोटर्स की फोटोग्राफी आयोजन होते हैं। देश में मतदान योग्य वयस्कों का पता लगाने, वोटर्स को चिन्हित करने के लिए, वोटर संख्या पता करने के लिए, वोटिंग को बढ़ावा देने के लिए भी मतदाता दिवस मनाया जाता है। भारत एक लोकतांत्रिक देश है और आप दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के मतदाता हैं। देश और अपने खातिर आप अपने सार्वभौमिक मताधिकार का प्रयोग जरूर करें। 1950 एक टोल फ्री नंबर है जिस पर कॉल कर आप निर्वाचन या वोटर कार्ड से संबंधित कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नए पंजीकृत मतदाता लोकतांत्रिक परंपरा की मर्यादा को बनाने संबंधी प्रतिज्ञा लेंगे। अर्हता प्राप्त नागरिक जो 1 जनवरी 2021 को 18 वर्ष या उससे अधिक उम्र के हो गए हैं और मतदाता नहीं बन सके हैं, अपना दावा पत्र पत्र बीएलओ को दे सकते हैं। सभी कार्यालय प्रधान कर्मियों को इस दिन शपथ ग्रहण दिलाएंगे। सभी शैक्षणिक संस्थानों में यह दिवस मनाया जाएगा। प्रधानाध्यापक विद्यालयों में इसकी अध्यक्षता करेंगे। ई इपिक कार्यक्रम से नए मतदाता उसे डाउनलोड कर सकते हैं। 25 जनवरी 2021 को 11वां राष्ट्रीय मतदाता दिवस भारत निर्वाचन आयोग पूरे देश में मना रहा है। इस बार 11वां राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को सेलिब्रेट होगा। वर्ष 1950 से स्थापित चुनाव आयोग के इकसठवें स्थापना दिवस पर 25 जनवरी 2011 को तत्कालीन राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल ने राष्ट्रीय मतदाता दिवस का शुभारंभ किया था। इस आयोजन के प्रमुख विषय थे समावेशी और गुणात्मक भागीदारी। यह राष्ट्रीय मतदाता दिवस बेहद खास। भारत निर्वाचन आयोग का काम पूरी तरह से डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आ रहा है। इसके लिए चुनाव आयोग की तरफ से 25 जनवरी को e EPIC mobile app launch किया जा रहा है। इसके माध्यम से मतदाता अपने पहचान पत्र को मोबाइल के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही 1 फरवरी 2021 से इस ऐप के माध्यम से मतदाता पहचान पत्र भी बनाया जा सकता है। इसका सबसे बड़ा फायदा यह होगा कि मतदाता सूची में नाम दर्ज कराने के लिए सरकारी कार्यालयों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। कोई भी भारत का नागरिक जो मतदाता बनने की योग्यता रखता है, ई इपिक ऐप के माध्यम से मतदाता पहचान पत्र बनाने के लिए आवेदन कर सकता है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर कहा कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस सुचारू रूप से चुनावों को आयोजित करके देश के लोकतांत्रिक ताने बाने को मजबूत करने में निर्वाचन आयोग के उल्लेखनीय योगदान की सराहना करने का अवसर है। निर्वाचन आयोग की स्थापना दिवस के मौके पर प्रत्येक साल 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस राष्ट्रीय मतदाता दिवस यानी मनाया जाता है। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस निर्वाचन आयोग द्वारा हमारे लोकतांत्रिक ताने बाने को मजबूत करने और चुनावों के सुचारू रूप से आयोजन में उल्लेखनीय योगदान करने की सराहना का यह अवसर है। उन्होंने कहा कि यह खास तौर पर युवाओं में मतदाता पंजीकरण को लेकर जागरूकता फैलाने का भी दिन है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.